सबी खबरों से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट को पाने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल खबरी चौखट को और किसी भी नोटिफिकीशन को पाने के लिए बैल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम रखते हैं चप्पे चप्पे पर नज़र भूमी पूजन किया संभल में बनने जा रहा है मंदिर बहुत ही अनोखा और खास माना जा रहा है स्री कल्की धाम मंदिर पड़िसर पांच एकड़ में बनकर तयार होगा जिसमें पांच वर्ष का समय लगेगा ऐसा बताया जा रहा है कि इस मंदिर में भगवान अवतार माने जाते हैं कल्की पुरान और अगनी पुरान के अमसार स्री हरी का कल्की अवतार कल्यूग के अंत में अवतरित होगा इसके बाद धरती से सभी पापों और बुरे कर्मों का वीनाश होगा अगनी पुरान में सोल में अध्याय में कल्की अवतार का चित्रन तीर कमान धारन किये हुए एक घुर सवार की रूप में किया गया है इसमें भगवान कल्की में के घोड़े का नाम देवदत बताया गया है पौरानिक मानताओं के अमसार कल्यूग 4,32,000 वर्ष का है जिसका अभी प्रतम चलन चल रहा है जब कल्यूग का अंतिम चलन शुरू होग तब कल्की अवतार लेंगे वहीं कल्की पुरान के मुताबिक भगवान कल्की का जन्म भी उत्तर प्रदेश के संबल जिले में ही होगा कल्की का जन्म एक ब्रामन परिवार में ही होगा भगवान कल्की एक महानी उद्धा होंगे जिनका जन्म कल्यूग क्यांत में सभी चुपा दिया था तब भगवान विष्णु ने मस अवतार लेकर वेदों को प्राप किया और उन्हें फिर से इस्थापित किया दूसरा अवतार है कुर्म बिश्णू के दस अवतारों में से तीसरा अवतार है इस अवतार में भगवान ने शुवर का रूप धारन करके रिणा कश्यप राक्षास का वद किया था चौथा है नर्सिंग अवतार रंतों के अंसार नर्सिंग भगवान बिश्णू के चौथा अवतार है इसमें भगव बालक के रूप में धर्ति पराएं और पर्लाद के पौत्रराजक बली से दान में everywhere च्छथमा अवकतार है पुर्शूराम मना जाता है वें सिव के परमभट भगवान भगवान क्रिश्न की लीलाओं की कहानिया है इसमें गोपाल गोविन देख की नंदन वासुदेव मोखन माखन चोर मासुरी जैसे अनेक उनान साथ ही इन्होंने यूद्ध से पहले अर्जुन को वीता का उपदेश भी दिया था और लास्ट और नौमा अवतार भगवान हुए है ऐसे ही देश दुनिया की रास्ट माइक खबरों को जानने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारे यूटूब चैनल खबरी चोखट को